जातिगत जनगणना का मुद्दा इस समय गरमाया हुआ है और इस मुद्दे पर केंद्र सरकार बुरी तरह घिर गई है। बीजेपी विरोधी दल लगातार जातिगत जनगणना की मांग कर रहे हैं। वहीं वामसेफ ने आज इस मांग को लेकर Bharat Bandh का आह्वान किया था। तो कैसा रहा Bharat Bandh का असर, आइए देखते हैं इस खबर में।
देश में इन दिनों कई ऐसे मुद्दे हैं जिन पर Modi Sarkar बुरी तरह घिरी हुई है, लेकिन सरकार फिर भी अपनी मनमानी कर रही है। वहीं महंगाई, बेरोजगारी जैसे मुद्दों के बीच जातिगत जनगणना का मुद्दा तूल पकड़ चुका है और इस पर जहां बिहार की सियासत तो गरमाई हुई है ही, वहीं दूसरी तरफ आज इस मुद्दे पर अखिल भारतीय पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक समुदाय कर्मचारी महासंघ ने Bharat Bandh का आह्वान किया था, जिसका कई स्थानों पर असर दिखाई दिया। केरल, तमिलनाडु, बिहार में कुछ स्थानों पर बाजार बंद कराए जाने की खबर है। कई राजनीतिक दलों ने बामसेफ की मांग का तो समर्थन किया था, लेकिन बंद से अपने आप को अलग रखा था, जिस कारण से बड़े शहरों में इसका ज्यादा असर नहीं दिखा। बता दें कि आह्वान अन्य पिछड़ा वर्ग की गणना नहीं कराने के केंद्र के फैसले के विरोध में किया गया था। इसके साथ ही वामसेफ ने कई अन्य मुद्दों को भी उठाया। पिछड़े और अल्पसंख्यक समुदाय संघ के सदस्यों की ओर से भारत के कई हिस्सों में हड़ताल और प्रदर्शन किया गया। वहीं इस Bharat Bandh आंदोलन को राष्ट्रीय परिवर्तन मोर्चा, Bharat Mukti Morcha, बहुजन मुक्ति मोर्चा और कई अन्य संगठनों का समर्थन भी मिला। सिर्फ जातिगत जनगणना ही नहीं, चुनावों में ईवीएम के इस्तेमाल और निजी क्षेत्रों में एससी, एसटी, ओबीसी के लिए आरक्षण को लागू न करना और पुरानी पेंशन योजना को फिर से शुरू करने की भी मांग जैसी समस्याओं को उठाया गया। बंद के समर्थन में पिछड़ा वर्ग मोर्चा के लोगों ने बुधवार को धनबाद के रणधीर वर्मा चौक पर प्रदर्शन किया। मोर्चा की मुख्य मांगों में जाति आधारित जनगणना, एमएसपी गारंटी कानून व ईवीएम घोटाले की जांच शामिल है। मोर्चा की धनबाद जिला इकाई ने कहा कि जनगणना जाति के आधार पर ही होनी चाहिए। देश में पिछड़ा वर्ग बावन प्रतिशत से भी अधिक है। जातिगत जनगणना से आबादी के आधार पर विकास की योजनाएं बनेंगी, लेकिन केंद्र सरकार इससे बच रही है। यही वजह है कि मोर्चा को आंदोलन का सहारा लेना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि अगर इसके बाद भी सरकार ने मांगे पूरी नहीं की तो आगे की रणनीति तय की जाएगी। आज Bharat Bandh का प्रभाव दिल्ली में तो कम देखने को मिला, खासकर सोशल मीडिया पर लोगों ने Bharat Bandh का खूब समर्थन किया। DB Live की रिपोर्ट।